अनिरुद भरदवाद जी शीह रिवाइश रादे महराजी महराजी अभी मैं कॉलेज में पढ़ रहा हूँ महराजी हमारी जनरेशन बहुत ज्यादा गलत कामों में लगी है और गल्फरेंड बॉइफरेंड बनाना एक ट्रेंड सा चल गया है और बच्पन के दोस्त भी गलत रास्तों पे चल चुके हैं और साथ रहने के कारण कभी-कभी मेरा मन बहुत ज्यादा डिस्टब हो जाता जबकि श्री जी किरपा से आस तक कुछ गलत कारे नहीं हुआ महराजी किरपा करके इस विशे पे भी मेरा मार्ग दर्शन करें कि वैसे कई बार इस विशे पे चर्चा हुई है पर हमें लगता है कि हम दूसरों को नहीं समाल सकते हमें अपने को शमालना है शिद्धान्त की बात समझो दूसरे गलत कर रहे हैं हमको नहीं करना है फिर हमक तू करे भलो बुरो संसार नारेन तू बैठिके अपनों भवन ब्याद अपनी हरदे को हमको यह बहुत मतलब बहुत ही भिधन्ष कारी बृति है जिसे गर्ल फ्रेंड वॉय फ्रेंड जो सब्डू से उच्छारण किया जाता है यह भिधन्ष कारी बृति है धर्म का नास कुछ भी अच्छा नहीं है। अगर किसे ब्वह ये में पावन जन्वए हैं। जब बानिक ग्रहण्र को किसी पुरुष का स्वाईकार नहीं करते थे। जब तक पुरुष पुरुष पाणिक ग्रहण्र्ष्वाईकार ना कर ले। मित्रता है मारे आपकी मित्रता में दोश नहीं पर मित्रता का बहाना लेकर जो भोग वासना में उतर जाना यह बहुत ही हानिकारक है। आप तो ऐसा भी सुनने को मिला है की हो कौन सा लिविन रिलेशन्द आ डू क्या कहते हैं अब बूलो क्या जीवन तुमने क्या समझा है बजार की दुकान की वस्तौ आप माता पिता की वक्त बन सकते हो नभगवान के वक्त बन सकते हो आपका जीवन कूड़ा हो जाएगा यह जो आज का समय चला है भगवान बचावें इसलिए कलिकाल विहाल किये मनुजा नहीं माने को अनुजा तनुजा तो सब भाव भरष्ट होते चले जा रहे हैं जहां हमारी शुरक्षा होनी चाहिए वहीं अपने आपका नास कर रहे हैं कविरा खड़ा बजार में सबसे पूछत खैर अपनी सबसे दोस्ती नहीं किसी से बैठ सब मेरे भगोत शुरूप मित्रे सबको प्यार सबको दुलार सबको शुक पहुचाने की भावना लेकिन जहां दूसरे से सुख लेने की भावना में मित्रता का नाटक किया जाता है वहां नास प्रगठ हो जाता है नास वो हो सयंयम का नास तुमारे इंध्रियों की पवित्रता का नास तुमारी वुद्धी का कर देता है और नए बच्चे जिसे जुडेमा उन्हों समय में तो ऐसा था ही नहीं ये मुबाइल नहीं था गरल फ्रेंड बॉइफ्रेंड ये तो सब्द ही नहीं थे सब्द ही नहीं और सची कहते हैं गाओं का ऐसा पवित्र जीवन कि दस बाला चौदा वर्स तक तक तो उनको यही पता नहीं रहता था कि इस्त्री पुरुषका कोई ऐसे बिवार भी होते है खेल रहे लहा रहे कूद रहे ऐसा पवित्र अब आठ दस वर्स का बच्चा मुबाइल का पूरा इंजीनियर है हो पूरी सब बाते जा आध तक मुबाइल चलाना नहीं आया जीवन में कोई मुबाइल ने रखा आज भी नहीं है तो बहुत समलो बहुत कल्यूक का प्रभा बढ़ रहा है मुबाइल के द्वारा गंदी बाते देखने की शुविदाय हो गई है और दोस्तों के द्वारा तब टॉर्चर किया जाएगा हमारे दोस्त लोग हमको ऐसा पिर तो मुझे लगता है कि ऐसी दोस्ती तो नहीं है ऐसा विभार तो ठीक नहीं है अच्छा आज आप से दोस्ती हुई वो आगे एक सब दोर बता रहे थे रोक देने को क्या कहते है दोस्ती-दोस्ती को रोक तो अगर वो सब्द उचारण करेंगे ना तो ऐसे चोट लगेगी आपके एर्दे में कितना गिरा हुआ सब्द कहा जा रहा है इसको क्या कहते जलते पीछे के सब्दों में सास्परों में पढ़ लेना आज जिसे तुम खेलवार समझे ना इससे ब्रेक किया क्या ब्रेक अब और दूसरे से फिर मित्रता फिर उससे फिर तीसरे से फिर चोटे से तो हम क्या सब्दों को बूले आप लोग अपने मन और बुद्धी को डांट नहीं सकते हो इतने गंदे आचरण कर रहे हो जब आप ग्रेस्थी में जाओगे तो आपकी क्या निष्ठा होगी रोज अलग-अलग होटल से बोजन मंगाओ फिर एक रसोई में तुम्हें एक महिना खाके दिखाओ में नहीं खापाओगे चाहे जितना अच्छा बोजन बने मन कहेगा कि आज होटल से लाओ आज ब्रजवासी वाली होटल से लाओ कल उस ढावा से लाओ क्योंकि दुस्ट आराधन जो भी यह साब भगवात प्राप्ति के लिए है जैसे पती पतनी का है ना यह भगवान की पूजा के लिए स्रश्टी वर्धन जो सेवाएं हैं वो होंगी और दोनों मिल करके खुब धर्म से चलो भजन करके दोनों भगवत प्राप्त हो जाओ ऐसा थोड़ी की ग से बी आईपी मत बनो कि तुम जीने लायक न रहो देख लेना आप खुद अपने जीवन को देख लेना एक दिन क्योंकि तुमने मनोरंजन किया न आप तुमारे करेंगा आपको लगा मेरी मन की बात कह दी तो ऐसे नहीं होता आपके मन और हमारा मन तदात्म हुआ और उस समय उश Welsh ने आनुभव किया ऐसी इस्थिति होती उसका बढ़्णन कर रहें तदात्मता से ही साब हमारी भगवत शुरूप हो जहां एक मन करके लगाओ वो अपने पता चल जाता है कि आपकी मन इस्तिती कितनी है कैसी है ऐसा संसार में होता है तो आपको कैसे पता चला क्योंकि आपके मन में मन को लगाया गया तो पता चल जाता है हाँ ऐसा है ऐसा है ब बचो बच्चा भगवान की कृपा है जो आपके अंदर इसा प्रश्ण है अपने आपको बचाओ ये बिल्कुल ठीक नहीं है ना संसार के मार्गे के लिए और ना भगवान के मार्गे के लिए संसार के देखो अगर संसार में भी कहीं सुख मिलता है तो प्रेम से मिलता है पक कुरार हैं, दोनों एक दूसरे से प्यार करते हैं, ठीक धर्म से चलते हैं, बड़ी हां ग्रेशती हैं, और वो प्यार कैसे करें, प्यार की भूमिका तो पहले ही नश्ठ हो गई, अब रह क्या गया है, अब तो खोखला जीवान है, अब क्या होगा, अशान्ती, ब्रतियां ब बेवार करते हैं, क्या है हमारा हरदय है, देखो कितना कठोर, कितना गंदा हो गया, अगर हमारी बेहन को कोई गंदी दृष्टी से देख ले, तो हमें बरदास्त नहीं होगा, और दूसरे की बेहन के साथ हम क्या बेवार करते हैं, ओ मुझे बरदास्त हो जाता है, कैसी ब बढ़ी आए बस गंदे आचरणों में न भागना संत्संग मिल गया है और माता-पिता के आग्या में और हाँ और बिना सूचना दिये माता-पिता को कहीं मताना जाना देखो माता-पिता सबसे पढ़े पर मातमा है मारे वो गुरु है Sबको मानना चाहें बहुबरद्ध माता पिता का बेवहार नहीं देखना चाहें हुचाए गाली दे करवज़भर करें पर आपको जब तक उनका शरीर रहे उनकी दास्ता से युक्तर होगे तो जीवन सुक्षी रहेगा माता पिता भृले करवचा बूलें लेकिन जितना वो प्यार करते हैं न हरदैसे दूसरा नहीं करेगा मचा है जितना दुख हो जम्मा ऐसे लगा लिती न एक अशीम आनंद मिलता है तो ऐसे माता पिता को शूचना देके उनकी आज्या मेरे करी धामादी कहीं भी आए जाए उनकी अनुमती ले ले और उनका अस सिर्वाद ले ले फिर यात्रा करें फिर अपने जीवन को सत्मार्ग में चलावे अच्छा रहेगा